हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के मॉड्यूल में देखेंगे कि WooCommerce plugin क्या होता है। देखिए WooCommerce plugin बहुत ही ज़्यादा चलने वाला प्लगइन है, इसको हम आज क्लियर करेंगे। देखिए WooCommerce plugin जो होता है वो ई कॉमर्स वेबसाइट बनाने के काम आता है। यहाँ पे मैं इंट्रोडक्शन की ही बात कर रहा हूँ कि हम किस टाइप की वेबसाइट क्या करने वाले हैं, डेवलप करने वाले हैं। और थोड़ा सा आपके सामने लॉजिक क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा और आप उस टाइप की वेबसाइट क्या कर सकते हैं, आसानी से बना सकते हैं। देखिए ई कॉमर्स वेबसाइट बनाने का मतलब क्या है कि जैसे आपके पास कोई स्टोर है, जैसे आप उसको ऑनलाइन करना चाहते हैं कि ऑनलाइन बंदा वहां से क्या कर सके, परचेज कर सके, जैसे शर्ट हो गया या कोई ड्रेस हो गई, और आप उसको ऑनलाइन परचेज का क्या देना चाहते हैं, ऑप्शन देना चाहते हैं। तो ई कॉमर्स हम वेबसाइट बनाते हैं। ई कॉमर्स जैसे सिंपल सा लॉजिक फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजन हो गया, उस टाइप की उतनी बड़ी वेबसाइट की बात तो नहीं कर रहा, मगर हम WooCommerce के कॉन्सेप्ट से अच्छे लेवल की ई कॉमर्स वेबसाइट क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो WooCommerce plugin free plugin है, आप इसका यूज करके क्या कर सकते हैं, ई कॉमर्स अच्छी वेबसाइट बना सकते हैं। इसके अंदर क्या क्या ऑप्शंस मिलने वाला है थोड़ा हम क्लियर करते हैं। देखिए इसके अंदर आपको कैटेगरी बनाने का ऑप्शन मिलेगा, इसके अंदर आपको टैग्स बनाने का ऑप्शन मिलेगा, इसके अंदर आपको प्रोडक्ट क्रिएट करने का ऑप्शन मिलेगा, प्राइस ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप गैलरी ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे आप सिंगल इमेज ऐड कर सकते हैं, प्रोडक्ट का नाम ऐड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं, आप प्रोडक्ट के अंदर टैक्स ऐड कर सकते हैं, प्रोडक्ट के अंदर शिपिंग का ऑप्शन ऐड कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे क्या है मिलने वाले हैं और इसी कॉन्सेप्ट को यूज करके आप ई कॉमर्स वेबसाइट क्या करेंगे, बनाएंगे। अब थोड़ा सा मैं आप ई कॉमर्स वेबसाइट दिखा देता हूं कि किस टाइप की वेबसाइट है। और जो मैंने क्या किया, डेवलप किया, मैंने खुद ही डेवलप किया है, उसको आधे घंटे में या आप 45 मिनट में उसको क्या कर पाएंगे, पूरा बना पाएंगे। मगर कॉन्सेप्ट सीखने के अकॉर्डिंग मैं आपको पूरी चीज एक एक चीज क्लियर करके क्या करूंगा, बताऊंगा, जिससे आप उसको क्या कर पाएंगे, अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए जो वेबसाइट बनाई है उसको मैं थोड़ा आपको दिखा देता हूं। देखिए देखिए ये वेबसाइट है और ये नॉर्मल सेटअप किया है। यहाँ पे स्टोर फ्रंट थीम का यूज किया गया है। स्टोर फ्रंट थीम WooCommerce के साथ में मिलती है। आप इसको इंप्लीमेंट करके अच्छा लुक दे सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपके सामने आ रहा है एक बैनर आ रहा है, यहाँ पे वेलकम टू डब्ल्यू एस, या आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। ये पूरा का पूरा एडिटेबल है, डायनेमिक है, आप इसको एडमिन से क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। और शॉप बाय कैटेगरी, देखिए यहाँ पे कैटेगरी है एसेसरीज, हॉबीज, टी शर्ट, और भी कैटेगरी हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं और इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको चार दिखाने तो वो चार भी ऑप्शन अपने को क्या मिलने वाले हैं, डैशबोर्ड में मिलने वाले हैं। ये स्टोर स्टोर फ्रंट थीम का ऑप्शन है। देखिए यहाँ पे न्यू इन प्रोडक्ट दिख रहा होगा, देखिए आपको टी शर्ट, पोलो और लॉन्ग स्लीव टी शर्ट दिख रहा होगा। यहाँ पे वी रिकमेंड, तो ये देखिए सेक्शन जो बने हुए हैं ये हमें थीम ने दिया है। तो ये थीम हमें क्या कर रहा था, पूरा बना के दे रहा था, प्रोडक्ट भी कुछ ऐड करके देता है डमी। WooCommerce plugin को यूज करेंगे हम, थीम को यूज करेंगे, सारा हम सेटअप देखने वाले हैं, बस चीजें क्लियर होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि शॉप नाम का एक पेज WooCommerce बना बना देता है, आप इसको प्रोडक्ट नाम से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए शॉप के अंदर यहाँ पे प्रोडक्ट्स दिख रहे होंगे और यहाँ पे आपके फिल्टर दिख रहे हैं कि प्राइस फिल्टर हो गया, प्रोडक्ट कैटेगरी का फिल्टर हो गया, और यहाँ पे आप एड टू कार्ट भी कर सकते हैं। एड टू कार्ट करने के बाद ये व्यू कार्ट का भी ऑप्शन आपके पास क्या होगा, आएगा। देखिए कार्ट में हम दो आइटम ऐड कर रखे, एक पहले से ऐड कर रखा था मैंने, और दो आइटम आपके सामने क्या हो रहे हैं, दिख रहे हैं। और यहाँ पे आप कूपन कोड का भी लॉजिक इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आप प्रोसीड टू चेकआउट करके जीएसटी का भी लॉजिक अप्लाई कर सकते हैं, मतलब वैट लगाना, टैक्स लगाना, वो भी लॉजिक लगेगा। और शिपिंग चार्ज अप्लाई करना चाहते हैं वो भी आप प्रोसेस इंप्लीमेंट कर सकते हैं। जैसे मैं प्रोसीड टू चेकआउट करता हूँ, आपके सामने चीजें क्लियर हो जाएंगी। देखिए अभी यहाँ पे कोई शिपिंग चार्ज नहीं, केवल नॉर्मल प्रोडक्ट है और जो आपके सामने क्या हो रहा है दिख रहा है। आप यहाँ पे पेमेंट गेटवे भी ऐड कर सकते हैं। अपन पूरा प्रोसेस देखने वाले हैं। देखिए चेकआउट भी बना आ गया, यहाँ पे आप पूरा का पूरा फिल करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन होगा कि आपको क्या करना है, कैश ऑन डिलीवरी करना है, आपको कौन सा पेमेंट गेटवे यूज करना है, वो ऑप्शंस आएगा। ये सारा ऑप्शंस हमें WooCommerce प्रोवाइड करा रहा है। थीम तो एक डिजाइन है जो अपने को कुछ लुक दे रही है, उसके वजह से हम इसको देख पा रहे हैं, कुछ अच्छा लुक मेरे सामने क्या हो रहा है, मिल पा रहा है। बस ये लॉजिक है कि अपने पास कुछ पेजेस बने बनाए आ जाएंगे। जब आप WooCommerce को सेटअप करेंगे, WooCommerce plugin को इंस्टॉल करेंगे, वो हम नेक्स्ट प्रोसेस में क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। अभी मैं इंट्रोडक्शन बता रहा था कि WooCommerce के थ्रू हम किस टाइप की वेबसाइट क्या कर पाएंगे, बना पाएंगे, जो आपके लेवल के हिसाब से क्या होगी, अच्छी होगी, आप इसको डेवलप कर सकते हैं। हम पूरा का पूरा एक नया प्रोजेक्ट सेटअप करेंगे। नया प्रोजेक्ट सेटअप करने के बाद पूरा का पूरा एक नया प्रोसेस हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे और कुछ इस टाइप का पूरा का पूरा लुकआउट हम क्या करेंगे, बनाएंगे, जिससे आपके सामने चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। देखिए ये कार्ट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे देखेंगे तो आप क्लिक करेंगे तो कार्ट वाले पेज पे भी चले जाएंगे। देखिए कार्ट वाला पेज है, यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। ये थीम हमें दे रहा है, WooCommerce हमें प्रोवाइड करा रहा है। आप क्वांटिटी भी अपडेट कर सकते हैं, जैसे आपको क्वांटिटी बढ़ानी है तो अपडेट कार्ट करके क्वांटिटी को भी क्या कर पाएंगे, आप अपडेट कर पाएंगे, प्राइस भी चेंज हो जाएगा। ये लॉजिक इंटरनली WooCommerce plugin हमें प्रोवाइड कराता है। उस थीम ने उस लॉजिक को क्या किया है, यूज किया है। डिजाइन का लॉजिक थीम का है, WooCommerce के through cart page, product page, यहाँ पे आपके सामने लॉगिन का भी पेज आएगा। जैसे मैं यहाँ पे बात करूं, माय अकाउंट दिख रहा होगा, माय अकाउंट पे क्लिक करूंगा तो कुछ इस टाइप का डिजाइन आपके सामने दिख रहा होगा। Dashboard, orders, download, address, account detail, log out, ये ऑप्शन मेरे पास क्या हो रहे हैं, बने बनाए आ रहे हैं। हम इसके थ्रू भी क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं कि मैंने कितने ऑर्डर किया। क्यों लॉजिक क्या होता है WooCommerce वेबसाइट में, लॉजिक ये होता है कि जैसे आपने कोई प्रोडक्ट परचेज किया, प्रोडक्ट परचेज करते समय आपसे वो लॉगिन जरूर पूछेगा ई कॉमर्स वेबसाइट पे। आप लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद प्रोडक्ट परचेज करेंगे। और जैसे आप लॉग आउट करके चले जाते हैं, मान लो आप दूसरे दिन आते हैं और वेबसाइट पे आके क्या करते हैं, अपना ऑर्डर देखना चाहते हैं, तो आप लॉगिन करेंगे तो आपको अपना ऑर्डर भी दिख जाएगा। देखिए अकाउंट डिटेल में आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है कि कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं अकाउंट डिटेल के, पासवर्ड चेंज का भी ऑप्शन आ रहा है। मैं ऑर्डर देखूंगा तो ऑर्डर में मुझे ऑर्डर भी दिखेगा, मगर ऑर्डर अभी मैंने कुछ किया नहीं है तो कुछ भी ऑर्डर मेरे सामने दिख नहीं रहा। ब्राउज प्रोडक्ट करेंगे तो हम अपन शॉप वाले पेज पे चले जाएंगे जहां पे सारे प्रोडक्ट क्या है अवेलेबल है। तो आपको WooCommerce plugin, मैं आपको क्लियर बताता हूं, WooCommerce plugin आपको ऐसा सिस्टम देता है कि आप यहां पे add to cart, checkout, update cart, proceed to checkout, आप cash on delivery, payment gateway, ये सारे ऑप्शंस को क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आपको ऐसा लॉजिक नहीं लगाना पड़ेगा यहाँ पे कि आपको कोई कोड करना पड़ जाए और यहाँ पे इंप्लीमेंट। सारा काम हम प्लगइन के थ्रू करने वाले हैं। WooCommerce एक ऐसा प्लगइन है जो 5 मिलियन प्लस लोग क्या करते हैं, इसको यूज करते हैं। तो जब मैं इंस्टॉल करूंगा तो वहां पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम इसको क्या कर पाएंगे, यूज कर पाएंगे। तो WooCommerce plugin से एक चीज तो क्लियर हो गई होगी आप लोगों के सामने कि हम WooCommerce plugin के थ्रू क्या सेटअप करने वाले हैं, e commerce website, category, product, ये सारी चीजें क्या होती हैं, आ, क्या डिजाइन होगा, कुछ हम लुकआउट क्या करने वाले हैं, ये सारी चीजें आपके सामने क्या हो गई होंगी, क्लियर हो गई होंगी। हम आगे के पार्ट्स में WooCommerce plugin को क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, जिससे आपके सामने चीजें और क्लियर होंगी और WooCommerce पे काम करना क्या कर देंगे, हम स्टार्ट कर देंगे। इसको भी हम पार्ट्स में क्या कर देंगे, कंप्लीट कर देंगे। ये मॉड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है, आप इसके थ्रू ई कॉमर्स वेबसाइट बनाने वाले हैं, तो इस कॉन्सेप्ट को आपको क्या करना पड़ेगा, क्लियरली समझना पड़ेगा। जब तक आप इस कॉन्सेप्ट को क्लियर नहीं समझेंगे तो आपके सामने WooCommerce website नहीं बनेगी, ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं बनेगी। Thank you so much guys.